गुड मॉर्निंग। पाँच मिनट के अंदर आज हम लोग वो चीज़ सीखने वाले हैं, शायद एक माह में भी ना सीखे, सौ पुस्तक पढ़कर भी ना सीखे। सो गाइस, पाँच मिनट मेरे साथ बने रहिए। सबसे पहले थोड़ा सा मैं प्रोनाउन पर फोकस करना चाहूँगा, उसके बाद ENGLISHSPOKEN पर। वैसे प्रोनाउन और ENGLISHSPOKEN हम लोग पढ़ चुके हैं, ओके, लेकिन प्रोनाउन और ENGLISHSPOKEN पर आज मैं वो चीज़ बताने वाला हूं जो सौ पुस्तक पढ़िएगा तो भी नहीं मिलने वाला है। शिक्षकों को भी नहीं पता रहता है गाइज, इसलिए पाँच मिनट मेरे साथ बने रहिए। ओके ओके वैसे मैं थोड़ा सा फोकस करना चाहूँगा कि प्रोनाउन किसे कहते हैं और ENGLISHSPOKEN किसे कहते हैं। तो एक लाइन में याद रखना है बाबू कि नाउन के बदले आने वाले शब्द प्रोनाउन कहलाते हैं। जैसे I, we, you, he, she, it, they, everybody, everyone, someone, ये सब क्या है बाबू? प्रोनाउन है। ओके, ENGLISHSPOKEN किसे कहते हैं? तो नाउन और प्रोनाउन के विशेषता बतलाने वाले शब्द को ENGLISHSPOKEN कहते हैं, यानी कि मेरिट और डिमेरिट बतलाने वाले शब्द को ENGLISHSPOKEN कहते हैं। ओके, ये चैप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं बाबू। अगर आपका क्लास मिस कर गया हो तो प्लीज ऐप से जाकर पूरा कर लीजिए। आज मैं बहुत ही अच्छा चीज़ पढ़ाने वाला हूँ, बहुत ही बेहतरीन चीज़ पढ़ाने वाला हूँ, इसलिए मैं बार बार कर रहा हूँ कि सौ पुस्तक पढ़िएगा तो भी नहीं मिलने वाला है। ओके, क्या नहीं मिलने वाला है तो ध्यान दीजिए। आपको दिस पता है, डैट भी पता है, दिस का प्लुरल these होता है ये भी आपको पता है, और डैट का प्लुरल those होता है ये भी आपको पता है। Okay, but this, that, these और those pronoun भी है और ENGLISHSPOKEN भी है। ये क्या ये पता है? अगर नहीं पता है तो बस जुड़े रहिए पांच मिनट मात्र। ओके, अगर this, that, these और दोज के तुरंत बाद अगर वर्ब आ जाता है तो this, that, these और those pronoun कहलाता है। वेरी सिंपल, एग्जाम्पल भी देंगे, घबराना नहीं है। और यदि this, that, these और दोज के तुरंत बाद अगर नाउन आ जाता है तो यहां this, that, these और दोज क्या हो जाता है बाबू? ENGLISHSPOKEN हो जाता है। ओके, जैसे देख रहे हैं ना बाबू, ये थप्पड़ है, अगर ऐसे बांध लिए तो ये गुस्सा है, मतलब सिचुएशन चेंज, हाथ का सिचुएशन चेंज, नाम चेंज। ओके, इसको थप्पड़ कहते हैं, इसको गुस्सा कहते हैं, फाइट भी कहते हैं। सिमिलरली This, that, these और दोज के बाद अगर वर्ब आ गया तो ये क्या कहलाता है? प्रोनाउन कहलाता है। और यदि this, that, these और दोज के तुरंत बाद अगर नाउन आ गया तो इसे हम ENGLISHSPOKEN कहते हैं। ओके, आइए अब सेंटेंस पर देख लेते हैं। जैसे दिस या डैट एक ही साथ में देख लेते हैं, is a cow. देख रहे हैं ना गाइस, this के तुरंत बाद इज आ गया तो this is a cow, यह एक गाय है। तो दिस के क्या आया, तुरंत बाद जो है वर्ब आ गया। देख रहे हैं ना, दिस के तुरंत बाद वर्ब, तो यहां पर दिस क्या है बाबू, प्रोनाउन है। That is a cow, that के तुरंत बाद इज आ गया तो डैट क्या है बाबू, प्रोनाउन है। सिमिलरली this का प्लुरल हो जाता है बाबू दीज और डैट का प्लुरल हो जाता है दोज। तो यहां कह दिया जाए कि आ काउज, तो these are cows. तो दीज के तुरंत बाद आ आ गया, मतलब दीज क्या है, प्रोनाउन है। Those are cows, तो दोज क्या है बाबू, प्रोनाउन है। क्योंकि इसके तुरंत बाद क्या आ जा रहा है, वर्ब आ जा रहा है। ओके, सिमिलरली अगर थोड़ा सा चेंज कर दिया जाए, यानी कि यहां एग्जांपल में देखिए, जैसे this cow is red, यहां पर ध्यान दीजिए बाबू, दिस के तुरंत बाद काउ आ गया। वही कह रहा है यहां पर this, that, these और दोज के बाद नाउन आना चाहिए, एकदम सटे हुए नाउन आना चाहिए। ओके, तो यहां क्या हो गया, this cow मतलब यह गाय क्या है, is red, लाल है। तो दिस के बाद जो है काउ आ गया। उसी तरह से यहां पर अगर डैट काउ आ जाए कि डैट काउ is red या these cows are red या those cows are red. समझने का प्रयास कीजिए बाबू, ध्यान दीजिए, यहां दिस के बाद तुरंत काउ आया है, यानी कि नाउन आया है। डैट के बाद काउ यानी कि डैट के सटे हुए नाउन आ गया। यहां दीज के सटे हुए काउज आ गया, यहां दोज के सटे हुए काउज आ गया। तो यहां पर this, that, these और दोज क्या है बाबू, ENGLISHSPOKEN है। मतलब कंसेप्ट क्लियर कि this, that, these और दोज के तुरंत सटे हुए वर्ब आ जाए तो this, that, these और those pronoun कहलाता है, और यदि this, that, these और दोज के तुरंत सटे हुए नाउन आ जाए तो ENGLISHSPOKEN कहलाता है। Very simple. और जो है फिर कल हम मिलते हैं इसी के साथ नए अंदाज में। ओके, घड़ी इशारा कर रही है, मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूंगा। Thank you, have a nice day.